हमारे साथ हैं उत्तर प्रदेश सरकार के पशुधन, लघु सिंचाई, मत्स्य मंत्री प्रोफेसर एसपी Singh Baghel, जिनसे हम बात करते हैं गिरते हुए भूगर्भ जल स्तर की। मंत्री जी, उत्तर प्रदेश के 200 ब्लॉकों में भूगर्भ जल स्तर काफ़ी गिरा हुआ है, इस पर सरकार क्या सोच रही है, क्या करने जा रही है, क्या कदम है?
मैं हमेशा कहता आया हूँ कि देश को और उत्तर प्रदेश को जितना खतरा बेरोजगारी से, भ्रष्टाचार से, बढ़ती हुई जनसंख्या से, बढ़ते हुए अपराध से नहीं है, उतना उससे अधिक खतरा है गिरते हुए भूजल स्तर से। लगभग एक मीटर से आधा मीटर आधा मीटर से एक मीटर तक वाटर लेवल नीचे जा रहा है। उदाहरण तौर से गाँव में सब कुओं में पानी रहता था, फिर रस्सी बढ़ती गई बढ़ती गई बढ़ती गई, पानी ख़त्म हो गया और अब वो कूड़ा घर हो गए।
ये ज़्यादातर शिकायतें अभी आपने सुनी होंगी उन्नाव में और पूर्वांचल के कई जनपदों में जो पानी बेचने वाली कंपनियाँ हैं वो अतिदोहित कर रही हैं। वहाँ पे बड़ी शिकायतें आ रही हैं कि अतिक्रमण भी कर रही हैं और वहाँ का वाटर लेवल बहुत गिर रहा। दूसरा, बिल्डरों को लेकर है कि शहरों में आबादी के बीच में एक छोटी हुई जगह में बड़ा सा अपार्टमेंट खड़ा कर देते हैं और अतिदोहित करते हैं, जिससे आम लोगों को दिक्कत होती है। इस पर क्या कर रही सरकार?
वो एक शेर है ना कि खून इस दौरे गरानी में बहुत सस्ता है, रात फिर गाँव में कत्ल हुआ पानी पर। तो पानी पर कत्ल हो रहा है, खून सस्ता हो रहा है, पानी महँगा हो रहा है। तो ये अवेयरनेस जनता में भी आनी चाहिए और सरकार को भी करना चाहिए। हम सब लोगों को मिलके गिरते हुए भूजल स्तर को उठाने के लिए एक सामूहिक प्रयास निश्चित तौर से करना चाहिए।
ये थे उत्तर प्रदेश सरकार के पशुधन, लघु सिंचाई एवं मत्स्य मंत्री प्रोफेसर एसपी Singh Baghel जी, जिन्होंने APN से विशेष बातचीत की और बताया कि जल संरक्षण के लिए उत्तर प्रदेश में क्या-क्या काम उनका विभाग कर रहा है। कैमरामैन गणेश के साथ अविनाश मिश्र, APN Lucknow.